B.com या Bachelor of Commerce एक डिग्री कोर्स है जो आनलाइन मोड में उपलब्ध है. B.com सिलेबस कॉमर्स के विशयों जैसे Accountancy, Business Studies, Economics और Mathematics से संबंधित है. Bachelor of Commerce के कई ऐसे विशय आनलाइन पढ़ाए जाते हैं जो छात्रों के लिए एक बड़ी मदद बन जाते हैं. चात्र के आधार पर Paid and Free Courses दोनों तरह के कोर्स उपलब्ध हैं. चात्र की जरूरत के अनुसार, Diploma और Certificate Course हैं. B.com Online भी तीन साल का कोर्स है जो चात्रों को Business Communication, Financial और Corporate Accounting, Business Law और Accounting के बारे में अपना ज्यान बढ़ाने में मदद करता है. नमस्का दोस्तों फिर एक बार स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने इस YouTube चैनल पर जिसका नाम है Distance and Online Education in India और मेरा नाम है विरिंदेवर्मा. जैसा आप सभी जानते हैं, देश-विदेश की Universities, Colleges, उनके Courses को Explore and Review करते हैं और आपको बताते हैं सब कुछ जो आप ज़नना चाहते हैं. B.com Online कार्यकरम के लिए अधिक विकल्प नहीं है, क्योंकि यह कुछ ही College ओं द्वारा प्रदान किया जाता है. B.com की पढ़ाई Online क्यों करें? B.com Courses का Online अध्ययन करने के कुछ मुख्य कारण है. चात्र को ऐसे बहुत से विशयों के बारे में पता होगा, जो syllabus का हिस्सा नहीं होंगे. यात्रा के समय की आवश्यक्ता नहीं है, जिससे चात्र को अधिक उर्जा के साथ ध्यान केंद्रित करने में मदद मिलेगी. syllabus self-paste वाला है, जो चात्रों को अपनी गति से सीखने की अनुमती देता है, और इस प्रकार अन्य चात्रों के साथ प्रतिस्पर्धा करने का कोई अतिरिक्त दबाव नहीं होता है. on-flying class की तुलना में फीस कम है, जो चात्रों के लिए फाइदेमंद है. चात्रों को commerce के क्षेत्र में अपने दिमाग को व्यापक बनाने और उनके आस-पास क्या हो रहा है, इसकी बेहतर समझ रखने में मदद करें. BCom Online, admission, online admission process, gradual entry के आधार पर पूरे वर्ष सभी छात्रों के लिए खुली रहती है, हाला कि प्रत्येक बैच के लिए व्यक्तिगत रूप से आवेदन की समय सीमा तय की जा सकती है. Students को form भरना होगा और आवश्यक दस्तावेजों और photo के साथ जमा करना होगा. Students को प्रवेश के लिए eligibility criteria से गुजरना होगा और उसके अनुसार course चुनना होगा. भुकतान debit credit card के माध्यम से या संबंधित पते पर DD के माध्यम से किया जा सकता है. भुकतान के बाद चात्र तुरंत या जब संस्थान कहे तब कक्षा शुरू कर सकता है. कई universities and institutions online, bachelor of commerce, b.com courses प्रदान करते हैं. हालांकि तब से विशिष्ट विवरन और उपलब्धता बदल गई होगी, इसलिए latest information की जाँच करना महत्वपून है. और आप पहली बार आए हमारे चैनल पर, अभी चैनल को सबस्काइब करें ताकि इसी तरह की educational videos आप तक पोछ सकें सबसे पहले. Research universities and institutions, reputable universities और educational institutions की तलाश करें, जो online b.com program पेश करते हैं. उनके द्वारा प्रधान किये जाने वाले courses की विस्तृत जानकारी के लिए उनकी website देखें. Accreditation सुनिश्चित करें कि online b.com course की पेशकश करने वाला विश्वविद्यालय या संस्थान मान्यता प्राप्त है. Accreditation यह सुनिश्चित करता है कि प्रधान की गई शिक्षा कुछ गुणवत्ता मानकों को पूरा करती है. Course, Structure and Curriculum यह सुनिश्चित करने के लिए Course, Structure and Curriculum की जाँच करें कि यह उन विशेयों को शामिल करता है जिनमें आपकी रुची है और यह आपके करियर लक्षियों के अनुरूप है. Admission Requirements Online b.com course के लिए प्रवेश आवशक्ताओं की जाँच करें. इसमें Academic Qualifications, Language Proficiency और अन्यमान दंड शामिल हो सकते हैं. Online Bachelor of Commerce B.com Programs अपनी शिक्षा में Flexibility, सुविधा और पहुँच चाहने वाले चात्रों के लिए कई लाब प्रदान करते हैं. Online b.com करने के कुछ प्रमुख लाब हैं. Flexibility Schedule Flexibility Online b.com Programs चात्रों को अपनी सुविधा नुसार, कोर्स, मेटीरियल्स और लेक्चर्स तक पहुँचने की अनुमती देते हैं. यह Flexibility, अन्य प्रतिबधताओं जैसे काम या पारिवारिक जिम्मेदारियों वाले व्यक्तियों के लिए विशेश रूप से फाइदे मन्द है. Cost Savings, Reduced Commuting Costs, Online सीखने से आवागमन की आवश्यक्ता समाप्थ हो जाती है, जिससे चात्रों के परिवहन और संबंधित खर्चों पर पैसे की बचत होती है. दोस्तों आप किसी भी University के कोई भी Documents verify करवाना चाते हैं, verification के काफी सारे process होते हैं पर जैसा मैं हमेशा अपनी वीडियो के मात्यम से बोलता हूँ कि RTI एक बहुत अच्छा option होता है, government process के थ्रूँ आपकी Documents verify हो जाते हैं, फिर भी आप चाहे तो सिधा University से ही verify करवा सकते ह अपनी website पर detail डालके रखती हैं या फिर RTI लगवाएं इसमें हम आपकी मदद कर सकते हैं और अगर कोई भी Documents किसी भी University से आपने लिए हैं, अब further documents आप निकालना चाते हैं, migration, degree, LOR, transcript, कुछ भी निकालना चाते हैं और आप University से बहुत दूर हैं, आप helping hand चाते हैं तो हो सक सकता है, इसमें भी हम आपकी कोई मदद कर सकें, कोई भी Documents जो आपके University में भी pending हैं, और दोस्तों कोई भी आप मदद चाते हैं, West Process में या फिर डिगरी को verify करवाने के लिए आप हम से भी contact कर सकते हैं संभावित कम tuition fees कुछ online programs में traditional on-campus programs की तुलना में कम tuition fees हो सकती है, इसके अतिरिक्त छात्र परिसर आवास और भोजन योजना जैसी लागतों पर बचत कर सकते हैं हालांकि online b.com programs के सपष्ट फायदे हैं, लेकिन छात्रों के लिए सावधानी पूर्वक शोध करना और उच्च गुणवत्ता वाली online शिक्षा प्रदान करने वाले मान्यता प्राप्त संस्थानों का चैन करना महत्वपूर्ण है इसके अतिरिक्त, online सीखने की सफलता अकसर व्यक्ति के आत्म अनुशासन और समय प्रबंधन कौशल पर निर्भर करती है तो दोस्तों यही थी आज की वीडियो उमीद करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की एजुकेशनल वीडियो के लिए करें दो वीडियो अच्छी लगी करें और है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी खियो अच्छी लगी होगी